Hello guys, how are you? Welcome back to our channel key of commerce. This is our last part of income from PGBP chapter. जैसा कि आपको पता ही है कि हमने अपने तीन पार्ट फिनिश कर दिए हैं, जिसमें कि हमने डिडक्शन का कॉन्सेप्ट और डिसअलाउंसेस का कॉन्सेप्ट फिनिश कर दिया है। आज हम अपना स्टार्ट करेंगे प्रिजम्पटिव इनकम का कॉन्सेप्ट। गाइस, वीडियो स्टार्ट होने से पहले मैं आपको बताना चाहूंगा Unacademy Combat के बारे में, जो कि है बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट। हाँ जी दोस्तों, आपने बिल्कुल सही सुना, फ्री ऑफ कॉस्ट। जैसा कि आप स्क्रीन पे देख पा रहे हैं, जो भी बच्चे ugc NET की preparation कर रहे हैं, Unacademy ने उनके लिए फ्री गेमिंग क्विज कंडक्ट करी है सेवनटीन्थ ऑफ जनवरी को सुबह ग्यारह बजे। इस गेमिंग क्विज में आपसे पेपर वन एंड पेपर टू से रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जाएंगे और जो भी बच्चे विनर होंगे उनको मौका मिलेगा एक्साइटिंग प्राइज जीतने का। अब बात आती है सर ये हम गेमिंग क्विज क्यों ज्वाइन करें, तो फर्स्ट बेनिफिट आपका ये है कि आपको अपनी preparation के बारे में पता चल जाएगा किस एरिया में आप वीक हो, कहां पे आपको ज्यादा मेहनत करने की जरूरत है। सेकंड बेनिफिट ये है कि ये आपका बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है, इसके लिए आपसे कोई भी चार्जेस नहीं लिया जा रहा। और आपको पता ही है हम तो इंडिया वाले हैं, हम कोई भी चीज फ्री वाली नहीं छोड़ते। और थर्ड पॉइंट ये है कि आपको अगर आप विनर हो जाओगे तो एक्साइटिंग प्राइस भी मिलेंगे। तो गाइज जल्दी से जाओ और अपने आप को एनरोल करा लो। अब पॉइंट आता है कि आप कैसे एनरोल कराओगे, तो डिस्क्रिप्शन में आप जाओगे, आपको लिंक मिल जाएगा, वहां पे आप क्लिक करना, फिर आप अपने आप को एनरोल करा सकते हैं। और गाइज इसी के साथ Unacademy ने अपने NTA UGC NET के फ्रेश बैचेस भी लॉन्च कर दिए हैं। जैसा कि आप स्क्रीन पे देख पा रहे हैं, टेंथ ऑफ जनवरी से आपके बैच स्टार्ट हो जाएंगे और आपको जिस भी बैच में रजिस्ट्रेशन कराना है आप करा सकते हो। और अगर आप हमारा के ओ सी टेन कोड यूज करोगे तो आपको टेन परसेंट का एडिशनल बेनिफिट भी मिलेगा। अब आपको कैसे इस पे एनरोल कराना है, तो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाना है और सेकंड लिंक पे अगर आप क्लिक करोगे तो आप कोर्स में रजिस्ट्रेशन करा पाओगे। अब हम अपनी वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो प्रिजम्पटिव इनकम की बात करने से पहले हम सबसे पहले बात करेंगे टैक्स ऑडिट के बारे में। टैक्स ऑडिट कब कब, कौन कौन से बिजनेस को कब कब हम करा सकते हैं टैक्स ऑडिट, उसके बारे में सब लिमिट हम पढ़ेंगे। फर्स्ट पॉइंट है, अगर कोई भी कैरी कर रहा है बिजनेस, अगर कोई भी पर्सन बिजनेस कैरी कर रहा है और उसकी टर्नओवर एक साल में कितने से ज्यादा है, एक करोड़ रुपए से ज्यादा है, ठीक है। अगर कोई भी पर्सन बिजनेस कैरी कर रहा है और उसकी टर्नओवर यानी कि उसका जो रेवेन्यू है वो अगर आपका एक करोड़ से ज्यादा है तो आपको टैक्स ऑडिट कंडक्ट कराना पड़ेगा। सेकंड पॉइंट है कैरी आउट प्रोफेशन। अगर कोई भी पर्सन प्रोफेशन कैरी आउट कर रहा है और उसकी टर्नओवर फिफ्टी लाख रुपए से ज्यादा है किसी भी प्रीसीडिंग ईयर में, तो उसको क्या करना पड़ेगा, उसको टैक्स ऑडिट कंडक्ट कराना पड़ेगा।
थर्ड पॉइंट आपका है, अगर कोई भी पर्सन कैरी कर रहा है बिजनेस अंडर सेक्शन 44 एडी, अब आप कहोगे ये 44 एडी क्या है, अभी मैं आपको प्रिजम्पटिव इनकम का मतलब भी समझाऊँगा और फिर अभी प्रिजम्पटिव के हम एक एक करके केस पढ़ेंगे, तो उसी में से एक ये केस है प्रिजम्पटिव इनकम में से। तो अगर 44 एडी के अंदर कोई भी पर्सन बिजनेस कैरी कर रहा है तो उसके लिए लिमिट 1 करोड़ नहीं है, उसके लिए लिमिट क्या है, 2 करोड़। अगर उसकी टर्नओवर 2 करोड़ से ज्यादा है तभी उसको क्या कराना है, टैक्स ऑडिट कंडक्ट कराना है, ठीक है। फोर्थ पॉइंट आपका क्या है कि opt for presumptive scheme under 44 AD, 44 ADA, 44 AE, 44 BB, 44 triple B. अगर आपने इन सभी सेक्शनों के अंदर प्रिजम्पटिव स्कीम ऑप्ट की हुई है, ये सब क्या है, ये सारे सेक्शन किस चीज के हैं, प्रिजम्पटिव स्कीम के, ठीक है। अगर आपने इन सेक्शन के अंदर कोई भी प्रिजम्पटिव स्कीम ऑप्ट की गई है और आप जितनी इसमें परसेंटेज दी गई है उससे भी कम अपना प्रॉफिट क्लेम कर रहे हो, तो आपको क्या करना पड़ेगा, फिर टैक्स ऑडिट कंडक्ट कराना पड़ेगा। अगर आपको ये फोर्थ पॉइंट समझ नहीं आया तो अभी हम एक एक करके जब हम सब प्रिजम्पटिव स्कीम कर लेंगे तो आपको समझ आ जाएगा। वैसे मैं एक बार फिर बोलता हूं कि हमने इन पांचों सेक्शन के अंदर में से किसी भी प्रिजम्पटिव स्कीम के अंदर हम आ रहे हैं और उस सेक्शन के अंदर जो परसेंटेज लिखी गई है ना कि आपको इतनी परसेंट पे टैक्स देना है, अगर हम उससे भी कम में अपनी इनकम क्लेम करते हैं तो फिर हमको क्या करना पड़ेगा, टैक्स ऑडिट कंडक्ट कराना पड़ेगा। ओके, तो ये आपके चार पॉइंट थे कब कब हमको टैक्स ऑडिट कंडक्ट कराना है। अगर हम कोई भी बिजनेस कर रहे हैं तो 1 करोड़ की लिमिट है, अगर 44 एडी वाला बिजनेस कर रहे हैं तो 2 करोड़ की लिमिट हो जाएगी, अगर प्रोफेशन कैरी आउट कर रहे हैं तो 50 लाख की लिमिट, एंड अगर हम कोई भी प्रिजम्पटिव स्कीम में हैं और उसके बावजूद भी हम जो उसमें परसेंटेज लिखी गई है उससे कम क्लेम कर रहे हैं तो फिर हमें क्या कराना पड़ेगा, टैक्स ऑडिट कंडक्ट कराना पड़ेगा। तो ये आपके चार पॉइंट हो गए, आपको याद रखना है कि कब कब हमें टैक्स ऑडिट कंडक्ट कराना है। अब बात आती है पेनल्टी की। अगर आपको टैक्स ऑडिट के लिए आप एलिजिबल हो और फिर भी आप क्या करते हो, टैक्स ऑडिट कंडक्ट नहीं कराते, तो उस केस में भाई साहब पेनल्टी लग जाएगी 0.5% ऑफ टर्नओवर या फिर 1,50,000 रुपीज, which ever is lower. आपकी जितनी टर्नओवर है उसका 0.5% निकालेंगे या फिर रुपीज 1.5 लाख, 1.5 लाख, जो भी आपका लोअर होगा उतनी आपकी क्या हो जाएगी, पेनल्टी आपके ऊपर लग जाएगी टैक्स ऑडिट कंडक्ट ना कराने की। ओके, तो ये आपका टैक्स ऑडिट का कॉन्सेप्ट फिनिश हो गया। अब हम स्टार्ट करते हैं अपना प्रिजम्पटिव इनकम का कॉन्सेप्ट। तो फर्स्ट पॉइंट हमारा क्या है, 44 एडी। फर्स्ट पॉइंट इसमें है रेजिडेंट इंडिविजुअल या फिर एचयूएफ या फिर फर्म। फर्म में इंक्लूड नहीं है एलएलपी, बाकी पूरे के पूरे income tax एक्ट में जहां भी फर्म आएगा आपका साथ में एलएलपी इंक्लूड होगी, बट एक ये फर्स्ट पहली जगह ऐसी है जहां पे फर्म के साथ एलएलपी नहीं है, ठीक है, तो ये आपको याद रखना है। तो कोई भी रेजिडेंट इंडिविजुअल या फिर एचयूएफ या फिर फर्म, अगर ये तीनों कोई भी बिजनेस करते हैं एक्सेप्ट 44 AE, 44 AE क्या है, वो भी प्रिजम्पटिव इनकम का पार्ट है, अभी हम आगे देखेंगे। अगर इन तीनों में से कौन-कौन, कोई भी रेजिडेंट इंडिविजुअल, हम इंडिविजुअल है और रेजिडेंट है इंडिया के, हम या फिर कोई एच यू एफ या फिर कोई भी फर्म, ठीक है, अगर इन तीनों में से कोई भी पर्सन कोई भी बिजनेस कर रहा है एक्सेप्ट 44 AE, तो वो कहलाया क्या जाएगा, वो कहलाया जाएगा कि वो 44 AD के अंदर वो प्रिजम्पटिव स्कीम ऑप्ट कर सकता है, ठीक है। तो अगर मैं एग्जांपल लूँ, मान लो मेरा खुद का बिजनेस है, ठीक है, तो मैं क्या हूँ, मैं इंडिविजुअल हूँ और मैं रेजिडेंट भी हूँ। तो मेरा अगर खुद का बिजनेस है और अगर मैं चाहता हूँ कि मेरे को प्रिजम्पटिव स्कीम ऑप्ट करनी है तो फिर मैं कर सकता हूँ। क्यों? क्योंकि कौन कौन सा 44 एडी में आ सकता है, रेजिडेंट इंडिविजुअल भी आ सकता है, एच यू एफ भी आ सकता है, फर्म भी आ सकती है। तो मैं एक रेजिडेंट और इंडिविजुअल हूँ तो मैं 44 एडी के अंदर आ जाऊंगा। 44 एडी के अंदर आने का बेनिफिट क्या होगा, पहली बात तो ये समझो, 44 एडी के अंदर आने का मतलब क्या है कि मेरे को कोई भी प्रॉपर अकाउंटिंग वगैरह करने की जरूरत नहीं है। जैसे कि आप खुद ही बताओ, अगर आपको पीजीबीपी इनकम कंप्यूट करनी है तो आप क्या करते हो, पहले आप ट्रेडिंग अकाउंट बनाओगे, फिर आप प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट बनाओगे, उसके बाद जो भी आपका प्रॉफिट आएगा उस पर आप क्या दोगे, टैक्स पे करोगे। अभी हमने क्या सीखा था इससे पहले पार्ट में, जो भी हमारा प्रॉफिट निकलता है ना उसी में हम एडलेस करते हैं कि किस किस चीज की डिडक्शन मिलेगी, किस किस का डिसअलाउंस होगा, तो उसको हम एड बैक कर देंगे, ठीक है। अब जो वो प्रॉफिट आ जाएगा नेट प्रॉफिट का, उस पर हमको क्या देना पड़ता था, टैक्स। ये होता था हमारा क्या, नॉर्मल कॉन्सेप्ट। बट अगर मान लो मैं 44 एडी में आ गया प्रिजम्पटिव इनकम में, तो मुझे कोई भी अपना इनकम वो नेट प्रॉफिट निकालने की जरूरत नहीं है। क्यों जरूरत नहीं है? क्योंकि इसमें क्या बोला गया है, आपकी जितनी भी टर्नओवर होगी, यानी कि आपने जितनी भी सेल्स करी है पूरे साल में, मैंने एक साल में जितनी भी सेल्स करी है उस पर एक स्पेसिफिक परसेंटेज इन्होंने बता दी, जिसकी रेट क्या है, 8% रेट। अगर जितने भी मैंने एक साल में जितना भी मैंने रेवेन्यू जनरेट किया है उस पर 8% के हिसाब से मैं टैक्स दे दूं, सिंपल सी बात है, ना मुझे अपना नेट प्रॉफिट निकालना, ना मुझे कुछ निकालने की जरूरत है। तो ये आपका होता है प्रिजम्पटिव इनकम का कॉन्सेप्ट। प्रिजम्पटिव इनकम बेसिकली कौन ऑप्ट करता है, एक तो वो लिमिट के अंदर अंदर आ रहा है, और दूसरी चीज जिसको books, books of account maintain नहीं करने, ठीक है। और टर्नओवर की लिमिट यहाँ पे कितनी है, 2 करोड़ की लिमिट। इसलिए इसके जो टैक्स ऑडिट कंडक्ट कराने की लिमिट है वो भी 44 एडी में कितनी है, 2 करोड़, जो कि हम अभी पहले पढ़ चुके हैं। देखो मैंने थर्ड पॉइंट में आपको बता दिया था कि अगर 44 एडी के अंदर हम बिजनेस कैरी कर रहे हैं तो उसकी टर्नओवर की लिमिट है 2 करोड़, तभी वो टैक्स ऑडिट कंडक्ट कराएगा। तो सिंपल सी बात यह है कि अगर वो उसको टैक्स ऑडिट कंडक्ट कराना पड़ेगा, तो फिर तो वो प्रिजम्पटिव स्कीम ऑप्ट कर ही नहीं पाएगा, क्योंकि प्रिजम्पटिव स्कीम भी कब ऑप्ट कर सकता है वो, अगर वो दो करोड़ से नीचे की उसकी क्या है टर्नओवर है एक साल में, ठीक है। तो होप करता हूं आपको ये पॉइंट समझ आ गया होगा। सेकंड पॉइंट क्या है, if any turnover received in those three modes. ये थ्री मोड कौन से है जो कि हमने उस दिन पढ़े थे, अकाउंट पे ही चेक, अकाउंट पे ही बैंक ड्राफ्ट और इलेक्ट्रॉनिक क्लियरिंग सिस्टम। ये हमने याद करो डिसअलाउंसेस वाले कॉन्सेप्ट में पढ़ा था, जब हमने बोला था कि अगर दस हजार से ज्यादा का अमाउंट एक दिन में एक पर्सन को अगर हम उन तीन मोड के अलावा देते हैं तो वही ये तीन मोड है। अगर इन तीनों मोड में अगर हमको कोई भी टर्नओवर रिसीव होती है तो फिर हमारी परसेंटेज सिक्स परसेंटेज, सिक्स परसेंट हो जाएगी, ना कि एट परसेंट, ठीक है। अब मैं आपको ये एक एग्जाम्पल के उससे समझाता हूं ताकि आपको अच्छे से क्लैरिटी हो जाए। मान लीजिए मेरा बिजनेस है और मैं उन्नीस बीस में, कहाँ पे, यहीं पे लिख देता हूँ दो हज़ार उन्नीस बीस, ठीक है। इसमें मेरी टोटल टर्नओवर है, यानी कि मैंने पूरी, पूरे साल में सेल करी दो करोड़ रुपए की। ज्यादा हो गया क्या, कम कर लेते हैं, चलो हमारा नया नया बिजनेस है दस लाख रुपए की, ठीक है। दस लाख रुपए की हमने मान लो टर्नओवर पूरे साल में सेल करी, दस लाख में से आठ लाख की सेल ऐसी है जो कि मेरे को, जिसके पैसे मेरे को किसके थ्रू मिल गए, चेक, अकाउंट पे ही चेक या फिर अकाउंट पे ही बैंक ड्राफ्ट और या फिर इलेक्ट्रॉनिक क्लियरिंग सिस्टम, इन तीनों में से किसी भी मोड से मेरे को मिल गए आठ लाख रुपए। तो मैं लिख देता हूं थ्री मोड्स, बस इतने से समझ जाना, ठीक है। और जो दो लाख रुपए मान लो वो मुझे किस में मिले, कैश में मिले, ठीक है। अब बताओ मेरी टर्नओवर टेन लाख है तो क्या मैं प्रिजम्पटिव स्कीम ऑप्ट कर सकता हूं या नहीं कर सकता, पहले तो आप ये बताओ। तो प्रिजम्पटिव स्कीम मैं ऑप्ट कर सकता हूं, क्यों? क्योंकि मैं रेजिडेंट इंडिविजुअल भी हूं और साथ ही साथ मेरी जो टर्नओवर है वो दो करोड़ से कम भी है, कितनी है, दस लाख रुपए की है। तो मैं प्रिजम्पटिव स्कीम ऑप्ट कर सकता हूं। ये तो कंडीशन मैंने चेक कर ली, बस दो ही कंडीशन देखनी है कि आप इन तीनों में से कोई पर्सन हो और आपकी टर्नओवर की लिमिट दो करोड़ से कम है या नहीं है, तो आप फोर्टी फोर एडी के अंदर आ सकते हो। तो मैं फोर्टी फोर एडी के अंदर आना चाहूंगा क्योंकि मेरे को बुक्स ऑफ अकाउंट नहीं बनानी, इतने झंझट में नहीं पड़ना, ठीक है। अब इस दस लाख में मेरे को कितना टैक्स देना, बात ये आती है। अब दस लाख तो मेरी इनकम थोड़ी है, ये तो मेरा क्या है, ये तो मेरा क्या है रेवेन्यू, यानी कि मैंने कितनी सेल्स करी है, सेल्स करी है उतने दस लाख रुपए की। अब सेल्स दस लाख करी है, उसमें से आठ लाख रुपए की ऐसी है जो कि तीन उन थ्री मोड से मेरे को पैसे रिसीव हुए हैं, और दो लाख की सेल ऐसी है जो मेरे को कैश में अमाउंट रिसीव हुआ है। तो एज पर सेक्शन 44 एडी जो आपके आठ लाख रुपए हैं इस पे आपको टैक्स देना है एट परसेंट के हिसाब से, ठीक है, क्योंकि नहीं सॉरी तीन मोड में जो मिला उसको सिक्स परसेंट पे, तो आठ लाख पे आपको टैक्स देना है सिक्स परसेंट, और जो अदर देन थ्री मोड है तो उस पे आपको टैक्स देना पड़ेगा एट परसेंट के हिसाब से। तो दो लाख पे मेरे को टैक्स देना पड़ेगा आठ परसेंट, तो ये मेरे को टैक्स लग जाएगा आठ लाख पे सिक्स परसेंट और दो लाख पे आठ परसेंट। तो अब आपको ये कॉन्सेप्ट पूरा क्लियर हो गया होगा।
थर्ड पॉइंट आपका क्या बोलता है, कोई भी डिडक्शन, कोई भी डिसअलाउंसेस कुछ भी नहीं मिलेगा। तो वो तो ऑब्वियस है यार, तभी तो हम ये काम कर रहे हैं, क्योंकि हमको बुक्स ऑफ अकाउंट कोई बनानी नहीं, तो डिडक्शन डिसअलाउंसेस इन सब का क्या मतलब बनता है। सिंपल सी बात है, कोई नेट प्रॉफिट निकालने की जरूरत ही नहीं है। जितने आपने सेल करी पूरे साल में उसका एक फिक्स परसेंटेज आपको दिया हुआ है, वो निकालो और टैक्स पे कर दो बस, ठीक है। एंड लास्ट क्या बोला है, 44 एडी कब कब एप्लीकेबल नहीं होगा, यानी कि कुछ आपके लिए पहले से ही एक्सेप्शन है, इन केसेस में आप प्रिजम्पटिव स्कीम में आ ही नहीं सकते। अगर आप कैरी कर रहे हो प्रोफेशन, वो तो सिंपल सी बात है क्योंकि हमने पहली लाइन में पढ़ा अगर हम कोई भी बिजनेस कर रहे हैं तो इट मीन्स क्लियर सी बात है, अगर हम प्रोफेशन करेंगे तो हम 44 एडी के अंदर नहीं आ सकते। एंड सेकंड आपकी क्या एक्सेप्शन है, अगर आप कैरी कर रहे हो बिजनेस ऑफ कमीशन या फिर ब्रोकरेज, तो कमीशन और ब्रोकरेज इनका किसी का भी अगर आप बिजनेस कर रहे हो तो फिर आपको क्या करना पड़ेगा, फिर भी आप 44 एडी में नहीं आ सकते। इट मींस आप प्रिजम्पटिव स्कीम ऑप्ट नहीं कर पाओगे। तो आपने दो एक्सेप्शन पढ़ी, तो 44 एडी को हम फटाफट रिवाइज करते हैं। हमने टोटल 4 पॉइंट पढ़े। फर्स्ट कंडीशन हमारी क्या है कि कौन कौन से पर्सन ऐसे हम 44 एडी में आ सकते हैं, ओनली 3 पर्सन, या तो रेजिडेंट इंडिविजुअल होगा, या फिर वो एच यू एफ होगा, या फिर firm not including L L P, right. Second condition आपकी क्या है, अगर आपकी टर्नओवर उस साल में 2 करोड़ से कम है या फिर इक्वल टू है, 2 करोड़ या उससे कम है, तो आप क्या कर सकते हो, प्रिजम्पटिव स्कीम ऑप्ट कर सकते हो। तो ये थी आपकी दोनों कंडीशन। अब बात आके आगे हम बढ़ते हैं, क्या रेट है। तो जो आपकी टोटल टर्नओवर है उसमें से अगर जो पार्ट उन 3 मोड्स में मिला है उसके लिए 6% और उसके अलावा मिला है तो उसके लिए 8% रेट पता चल गया। फिर हमने पढ़ा कि क्या क्या एक्सेप्शन है, अगर कोई भी पर्सन प्रोफेशन कैरी आउट कर रहा है या फिर कोई भी पर्सन बिजनेस कर रहा है बट किस चीज का, कमीशन या फिर ब्रोकरेज का, तो उसके लिए भी 44 एडी नहीं बना। तो ये हमने पढ़ा 44 एडी में। तो हमारा फर्स्ट प्रिजम्पटिव प्रिजम्पटिव स्कीम का कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया। आप बढ़ते हैं अपने दूसरे पॉइंट की तरफ। दूसरी प्रिजम्पटिव इनकम का हमारा सेक्शन है 44 ए डी ए। तो 44 ए डी ए क्या बोलता है, अगर कोई भी रेजिडेंट एसएससी, यहाँ पे आपको सबके सबके सब रेजिडेंट एसएससी यहाँ पे आपके आ जाएंगे, तो यहाँ पे आपकी कोई भी ऐसे स्पेसिफिक नहीं है इंडिविजुअल एच यू एफ फर्म जैसे कि आपका फर्स्ट वाले पार्ट में थे। जितने भी आपके रेजिडेंट असेसी है, अगर वो इंगेज है इन एनी प्रोफेशन, अगर वो कोई भी प्रोफेशन में इंगेज है और उनकी टर्नओवर की लिमिट कितनी है, 50 लाख रुपीस, या तो उतनी है 50 लाख या उससे कम है, तो वो क्या कर सकते हैं, वो भी प्रिजम्पटिव स्कीम के अंदर ऑप्ट कर सकते हैं उसको। तो आपको एक चीज बताता हूँ इंटरेस्टिंग, लिमिट आपकी दोनों चीजों में सेम है। देखो आप अगर आपको प्रिजम्पटिव स्कीम ऑप्ट करनी है तो उतनी उस लिमिट से कम होना पड़ेगा, और अगर जैसे उस लिमिट से आपने क्रॉस कर दिया तो आप ना ही प्रिजम्पटिव स्कीम ऑप्ट कर पाओगे और ऊपर से आपको टैक्स ऑडिट भी कंडक्ट कराना पड़ेगा।
तो टैक्स ऑडिट की और प्रिजम्पटिव स्कीम की दोनों की लिमिट आपकी बिल्कुल सेम है। देखो प्रोफेशन में हमने वहां पे पढ़ा था कि अगर आपकी 50 लाख से ज्यादा हो गई तो आपको टैक्स ऑडिट कंडक्ट कराना पड़ेगा। इट मींस अगर 50 लाख तक है या उससे कम है तो आप फिर अपने प्रिजम्पटिव स्कीम में आ सकते हो, ऐसा समझ लो, उससे जल्दी याद हो जाएगा। ऐसे ही बिजनेस में था, देखो बिजनेस में क्या था, अगर 1 करोड़ से ज्यादा की इनकम हो जाए, 1 करोड़ से ज्यादा की अगर आपकी टर्नओवर हो जाएगी तो आपको क्या करना पड़ेगा, आपको टैक्स ऑडिट कंडक्ट कराना पड़ेगा। बट अगर आपकी 1 करोड़ या उससे कम है तो फिर आप प्रिजम्पटिव स्कीम में आ सकते हो। और ये सभी बिजनेस के बारे में थी, 44 एडी को छोड़ के। 44 एडी में क्या था, लिमिट 2 करोड़ थी। अगर 2 करोड़ से ज़्यादा की आपकी लिमिट हो गई तो आपको टैक्स ऑडिट कंडक्ट कराना पड़ेगा, और अगर लिमिट 2 करोड़ या उससे नीचे रही तो आप प्रिजम्पटिव स्कीम में आ सकते हो। तो एक लिमिट है, उसी से दोनों चीज़ें आपको याद हो गई, कब हमको टैक्स ऑडिट कंडक्ट कराना है और कब आपको प्रिजम्पटिव स्कीम ऑप्ट कर सकते हो। ठीक है, यहाँ पे आपका रेट है 50%, इतना ज़्यादा रेट 50%। अगर मान लो आपकी एक साल में 20 लाख रुपए की आपकी क्या थी, टर्नओवर थी, तो 20 लाख का यहाँ पे आपकी मान ली जाएगी इनकम 10 लाख, इसका 50%, और 10 लाख पे आपको टैक्स देना पड़ेगा। बट अगर यही आपका बिजनेस होता और 44 एडी में आ सकते थे आप, क्योंकि 20 लाख की इनकम है और लिमिट वहां पे कितनी है, 1 करोड़, नहीं सॉरी 44 एडी में 2 करोड़ की लिमिट है, तो 20 लाख है। अगर 20 लाख वहां पे होता 44 एडी में, तो 44 एडी में तो 8% और 6%, मान लो सारा का सारा कैश में मिला है तो भी 8%, ज्यादा से ज्यादा 8%, तो 20 लाख का आपका 8% कितना होता, 1,60,000 रुपीज बस। और 1,60,000 भी आपकी इनकम है, तो 1,60,000 पे आपको टैक्स देना है, और यहाँ पे आपको टैक्स देना पड़ेगा 10 लाख पे। समझ गए बात को? तो यहाँ पे आपकी रेट कितना आपका है, 50%, जो कि काफी ज्यादा है। ऐसा क्यों? क्योंकि प्रोफेशन में आपके बहुत कम एक्सपेंसेस होते हैं और बिजनेस में आपके दुनिया भर के एक्सपेंसेस होते हैं, इसलिए आपका यहाँ पे प्रिजम्पटिव रेट आपका ज्यादा है इनकम का। थर्ड पॉइंट आपका वही सेम है, कोई भी डिडक्शन नहीं मिलेगा, कोई भी डिसअलाउंसेस नहीं होगा। तो ये तो आपका फालतू पॉइंट है, क्योंकि जब आपको पता ही है कि आप कोई भी बुक्स ऑफ अकाउंट मेंटेन नहीं कर रहे, क्योंकि आपको उसमें कोई दिक्कत आ रही थी तभी तो आपने प्रिजम्पटिव स्कीम ऑप्ट करी कि भाई क्या इतना दिमाग खाना, सीधा अपनी परसेंटेज लगा और इनकम निकाल लो। और पर ब्रोट फॉरवर्ड लॉसेस, अगर पिछले साल के कोई लॉस है तो वो तो आप सेट ऑफ कर लोगे। वो कब सेट ऑफ होंगे, आपने पहले इनकम निकाल ली, देखो 20 लाख की आपकी टोटल टर्नओवर थी, उसका 50% निकाला 10 लाख, तो अब हम मान रहे हैं कि हमारी इस साल की इनकम कितनी है, 10 लाख रुपए। अब इस 10 लाख में से जो भी आपको सेट ऑफ करने अपने लॉसेज वगैरह वो तो कर सकते हो ना, पिछले साल के वो आप कर सकते हो। ठीक है, तो ये आपका, यही आपका पॉइंट ये सब में है, सेट ऑफ आप कर सकते हो, पिछले साल के जो भी लॉसेज है वो आप सेट ऑफ कर सकते हो।
तो ये आपका 44 एडीए भी फिनिश हो गया। तो दो हमने प्रिजम्पटिव स्कीम के कॉन्सेप्ट कर लिए। 44 एडी बिजनेस वालों के लिए है, 44 एडीए प्रोफेशन वालों के लिए, याद रखना। 44 एडीए में सारे के सारे रेजिडेंट असेसी, 44 एडी में only 3 resident individual, HUF, firm not included LLP. याद हो गया? तो अगर डिफरेंस भी दोनों का साथ साथ कर रहे हैं ताकि आपको दोनों में समझ आ जाए। एक बार फिर से करते हैं। पहला डिफरेंस क्या है? 44 एडी, 44 एडीए। 44 एडी का first resident individual, HUF, firm, यहाँ पे रेजिडेंट ऑल असेसी। सेकंड यहाँ पे बिजनेस के लिए, यहाँ पे प्रोफेशन के लिए। थर्ड यहाँ पे रेट है 8% और 6%, यहाँ पे रेट है 50%। फोर्थ, फोर्थ तो आपका कॉमन है, डिडक्शन डिसअलाउंसेस नहीं, यहाँ भी नहीं मिलेंगे, यहाँ भी नहीं मिलेंगे। फिफ्थ आपको यहाँ पे भी ये जो भी आपके ब्रॉट फॉरवर्ड लॉसेस है वो सेट ऑफ करने को मिल जाएंगे, यहाँ भी मिल जाएंगे। तो ये आपको ऐसे करके चीजें याद करनी है ताकि आपको अच्छे से याद हो जाए और आपको ज्यादा लंबे टाइम तक याद भी रहे चीजें एग्जाम में, ताकि आपको भूलो ना आप। थर्ड पॉइंट अब आपका आता है 44 एई। तो एई में क्या बोलते हैं? फर्स्ट पॉइंट है ऑल असेसी, यहां पे भी क्या है? ऑल असेसी कैरी कर रहे हैं बिजनेस ऑफ प्लाइंग, हायरिंग और लीजिंग गुड्स कैरिज, यानी कि उनका किस चीज का बिजनेस है? गुड्स कैरिज का, यानी कि जैसे ट्रक व्रक उन्होंने अपने खुद के, मैंने, मैं, मेरा बिजनेस है और मैंने अपने 4-5 ट्रक खरीद के रख रखे हैं, और मैं क्या करता हूँ, किसी कोई भी बंदे को अगर अब ट्रक चाहिए होता है, उसको अपने गुड्स इधर से उधर करने हैं, तो उसके लिए क्या करता है, मैं अपना उनको ट्रक देता हूँ, ऐसा समझ रहे हो। यानी कि गुड्स को कैरिज करने के लिए मैंने अपने पास व्हीकल रखे हुए हैं और मैं उनको किराए पे देता हूँ कि भाई ये ले जाओ, अपने यूज कर लो, फिर मेरे को दे दो, ऐसे समझ गए। तो अगर उस चीज का आपका बिजनेस है और आपने not own more than 10 goods carriage, तो ये आपको एक लिमिट यहाँ पे याद रखनी है। अगर आपके पास 10 से ज्यादा गुड्स कैरिज हो गए, ठीक है, तो फिर आपको 44 ए में आप नहीं आ पाओगे। तो 44 ए फिर आपके लिए नहीं बना। 44 ए में क्या कंडीशन है? पहली कंडीशन क्या है कि बिजनेस कर रहे हैं किस चीज का, गुड्स कैरिज का। दूसरी कंडीशन है ए, आपके पास 10 से ज्यादा गुड्स कैरिज नहीं होने चाहिए, 10 या उससे कम, ठीक है। अगर ये दोनों कंडीशन सेटिस्फाइड हो जाएगी तो आप आ जाओगे कहां पे, 44 ए की प्रिजम्पटिव स्कीम में आप आ सकते हो, क्योंकि यहाँ पे टर्नओवर की लिमिट नहीं है। यहाँ पे लिमिट किस चीज की है, आपकी गुड्स कैरिज की। 44 एडी में और एडीए में किसकी लिमिट थी, टर्नओवर की। यहाँ पे लिमिट किसकी है, गुड्स कैरिज की, ठीक है। डन हो गया पॉइंट। अब यहाँ पे आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ पे रेट क्या है, यहाँ पे रेट नहीं है, यहाँ पे सीधा अमाउंट बताया हुआ है। अगर आपके लाइट मोटर व्हीकल है, अब आप कहोगे लाइट का पता चलेगा और हैवी का पता चलेगा। अगर आपके व्हीकल का वेट 12,000 किलो या फिर उससे कम है तो आपका वो व्हीकल होगा लाइट मोटर व्हीकल, और अगर 12,000 से ज्यादा उसका वजन है, 12,000 किलो से ज्यादा, तो आपका हैवी मोटर व्हीकल वो काउंट होगा। अब बात आती है कि हमने क्यों इसको बाइफर्केट किया, light motor vehicle, heavy motor vehicle, क्या चल रहा है ये ये चल रहा है आपका। अब देखो, अगर लाइट मोटर व्हीकल है तो आपका जो रेट होगा seventy five thousand, seventy five hundred per month.
पर व्हीकल। तो हम मान के चलते हैं हमारे पास है टोटल आठ गुड्स कैरिज है। कितने व्हीकल है? आठ है, जिसमें से पांच है लाइट और तीन है हैवी। समझना बात को ध्यान से, आठ है टोटल, उसमें से पांच है लाइट और तीन है हैवी, ठीक है। अब देखो जो लाइट है उसका रेट क्या है, पिचहत्तर सौ रुपये पर मंथ और पर व्हीकल। तो हमको ये मंथ कैसे काउंट करने हैं? मंथ आपको काउंट करने हैं कितने महीने के लिए आपने उसको ओन किया हुआ है। ओन मतलब कब आपने खरीदा था और आपके पास है। मान लो हमने ये सारे के सारे व्हीकल मैंने एक अप्रैल को ही खरीदे हैं, मतलब स्टार्टिंग से लेके एंड तक है मेरे पास, तो पूरे साल के लिए है ताकि बारह महीने आ जाए सबके, इसलिए तो आपको ये पर मंथ का कॉन्सेप्ट याद रखना है। अगर आपने कोई भी सेट बीच में खरीदा होगा तो फिर उसके उतने महीने लेना, ठीक है। तो मान, मैं मान के चल रहा हूँ ये सारे के सारे जो जितने भी व्हीकल है वो मेरे पास एक अप्रैल को थे, एक अप्रैल दो हज़ार उन्नीस को थे, और अब मेरे को उन्नीस बीस का अपना इनकम कंप्यूट करनी है। तो पांचों के पांचों व्हीकल कितने टाइम के लिए थे? बारह महीने के लिए थे। तो पहले मैं एक व्हीकल का निकालता हूँ। एक व्हीकल बारह महीने के लिए था मेरे पास और एक महीने की कितनी है? पिचहत्तर सौ रुपये, ठीक है। तो पांच का ही निकाल लेता हूँ एक साथ। देखो पांच व्हीकल है, बारह महीने के लिए थे और एक महीने का रेट है पिचहत्तर सौ, ठीक है। तो ये आपका आ जाएगा, टोटल आ जाएगा अमाउंट कितना आपकी इनकम बनती है, ठीक है। अब हैवी व्हीकल के लिए कैसे निकालोगे? हैवी व्हीकल के लिए थोड़ा और ध्यान से समझना है। हैवी व्हीकल का कॉन्सेप्ट थोड़ा डिफिकल्ट है। देखो एक हजार रुपये पर टन। अब पर टन क्या होता है? टन का मतलब होता है एक टन में कितने किलो होते हैं? हजार किलो। तो मान के चलो आप हजार किलो के हजार रुपये, ऐसा मान के चलो। तो अब आपको वेट देखना पड़ेगा, हैवी वाले में वेट देखना पड़ेगा। मान लो तीनों का वेट है पंद्रह हजार किलो, पंद्रह हजार किलो, पंद्रह हजार किलो। मैं अज्यूम कर रहा हूं तीनों का कितना वेट है, पंद्रह हजार किलो, पंद्रह हजार किलो और पंद्रह हजार किलो। तो अगर तीनों का वेट पंद्रह हजार किलो है तो उस केस में कितने टन हो गए? एक टन में एक हजार किलो होता है, तो पंद्रह हजार किलो का मतलब पंद्रह टन, ठीक है। तीनों का वेट कितना हो गया? पंद्रह टन, पंद्रह टन, पंद्रह टन। एक टन के हजार रुपए, तो पंद्रह टन के पंद्रह हजार रुपए। तो आपके भाई साहब यहाँ पे हो जाएंगे पंद्रह हजार रुपए पर मंथ। पंद्रह हजार रुपए पर मंथ यानी कि पंद्रह हजार इंटू बारह, और वो भी कितने व्हीकल के लिए? तीन व्हीकल के लिए। तो ये आपका आ जाएगा हैवी व्हीकल का, ठीक है। तो ये आपका कॉन्सेप्ट था फोर्टी फोर ए का। और इसमें एक चीज आपको याद रखनी है, मंथ में इंक्लूड होगा पार्ट ऑफ मंथ। अगर मान लो आपने कोई बीच में, मान लो छब्बीस जुलाई को आपने खरीद लिया, क्या आपने खरीद लिया एक व्हीकल, तो वो जो जुलाई का मंथ है वो भी आपका काउंट हो जाएगा ये पर मंथ के काउंट करने में, ठीक है। तो आप जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी, मार्च, उस व्हीकल के लिए आप नौ महीने का क्या लगा दोगे यहाँ पे, नाइन से मल्टीप्लाई कर दोगे इनकम निकालते वक्त।
तो ये था आपका 44 ए का कॉन्सेप्ट। तो हमने तीन प्रिजम्पटिव इनकम आज पढ़ ली, 44 AD, 44 ADA and 44 AE। और अब आपका प्रिजम्पटिव इनकम का कॉन्सेप्ट भी फिनिश हो गया। तो इसमें आपके टोटल तीन पॉइंट थे और तीनों हमने कवर कर लिए हैं और आपको तीनों अच्छे से करके जाने हैं क्योंकि आपका किसी भी एक पॉइंट पे अलग से सेपरेट क्वेश्चन बन सकता है। ठीक है, अब मैं इन तीनों में आपको एक चीज बताना चाहूंगा, कौन से वाली, जो मैंने आपको बताया था टैक्स ऑडिट में फोर्थ पॉइंट, कि अगर आप उस रेट से कम अगर आप क्लेम करते हो तो आपको क्या कराना पड़ेगा, फिर कंपलसरी हो जाएगा टैक्स ऑडिट कंडक्ट कराना। तो एग्जाम्पल लेते हैं, किसका एग्जाम्पल लेते हैं, मान लो 44 एडीए का ले लेता हूं मैं। मैं एक प्रोफेशन कर रहा हूं और मेरी टर्नओवर है बी, यही जो मैंने इसका एग्जाम्पल लिया था, 20 लाख रुपए मेरी टर्नओवर है। ठीक है, तो क्या पहले तो ये बताओ क्या मैं प्रिजम्पटिव स्कीम ऑप्ट कर सकता हूं? कंडीशन देखते हैं। पहला कंडीशन था रेजिडेंट एसएससी ऑल, तो कोई भी एसएससी आ सकता है, इसमें तो कोई दिक्कत ही नहीं है। सेकंड कंडीशन थी टर्नओवर आपकी होनी चाहिए वो भी 50 लाख या उससे कम, तो मेरी तो टर्नओवर 20 लाख ही है, तो ये भी कंडीशन पूरी हो गई। इट मीन्स मैं प्रिजम्पटिव स्कीम ऑप्ट कर सकता हूं, ये तो पक्का हो गया कंफर्म। ओके, अब 20 लाख का, अब प्रिजम्पटिव स्कीम में रेट कितना है कि भाई प्रोविजन क्या बोलता है, अगर आप 44 एडी में आओगे तो आपको 50% देना पड़ेगा, इनकम मानी जाएगी 50%। पर मैं कह रहा हूं मैं तो नहीं मानूंगा 50%, मैं तो कहूंगा जी मेरी तो इतनी इनकम हुई नहीं इस साल में, क्योंकि 20 लाख का 50% कितना आएगा, 10 लाख रुपए। मैं लड़ूंगा, मैं कहूंगा मेरे 10 लाख रुपए की इनकम है ही नहीं इस बार, तो मैं दिखा दूंगा अपनी मर्जी से 20 लाख का मेरा, मेरी तो इनकम लगभग मेरे को लगेगा 7 लाख 7.5 लाख ऐसी है, तो मैं क्या करूंगा, मैं 50% ना मान के मैं 40% मान लूंगा, तो 20 लाख का 40% कितना आएगा, 8 लाख। तो मैं दिखाऊंगा भाई मेरी इनकम तो 8 लाख है, मेरे को तो 40% दिखाना है। अब आपके मन में आएगा क्या अपनी मर्जी से ऐसे कुछ भी दिखा सकते हैं? नहीं, अगर कुछ भी दिखा दोगे तो तुम टैक्स ही नहीं दोगे, फिर तो तुम कहोगे मेरी इनकम ही नहीं हुई, लॉस में चल रहा हूँ वापिस। तो भाई ऐसे नहीं चलेगा। अगर आपको अपनी कम इनकम दिखानी है आप दिखा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, बट फिर आपको क्या करना पड़ेगा, प्रॉपर बुक्स ऑफ अकाउंट बनाओ और आपका टैक्स ऑडिट आपको कंडक्ट कराना पड़ेगा कंपलसरी। इसलिए वो आपका फोर्थ पॉइंट लिखा था, अब आपको क्लियर समझ में आ गया होगा, क्योंकि ऐसे तो फिर हम प्रिजम्पटिव स्कीम का हमारा मतलब ही नहीं रह जाएगा ना, हम कुछ भी दिखा देंगे अपने मन से। तो अगर आपको इससे कम दिखाना है तो गवर्नमेंट ने बोला आप दिखा सकते हो, कोई आपको बाधा नहीं आएगी बीच में, बट अगर आपको इनसे कम दिखाना है तो अपनी बुक्स ऑफ अकाउंट भी मेंटेन करो और अपना टैक्स ऑडिट भी कंडक्ट कराओ, क्योंकि टैक्स ऑडिट कंडक्ट कराओगे तब हमें पता चल जाएगा हाँ सीरियसली एक्चुअल में आपकी इनकम इससे कम है, तो इसलिए आपको टैक्स ऑडिट कंडक्ट कराना कंपलसरी हो जाएगा। तो ओवरव्यू लेते हैं फटाफट, हमने 2 मिनट में आज क्या क्या पढ़ा। हमने पढ़ा टैक्स ऑडिट, उसमें हमने 4 पॉइंट पढ़े कि कब कब आपको टैक्स ऑडिट कराना है, और फिर हमने उसके बाद प्रिजम्पटिव इनकम के 3 टॉपिक पढ़े। पहला आपका सभी बिजनेस के लिए था एक्सेप्ट 44 AE, सेकंड आपका सभी प्रोफेशन के लिए था, और थर्ड आपका 44 AE का अलग से बिजनेस था। इसमें कौन सा बिजनेस है, गुड्स कैरिज का। ठीक है, तो गाइज ये था हमारा पीजीबीपी का फोर्थ चैप-, फोर्थ पार्ट, और हमने अपना पूरा चैप्टर फिनिश कर लिया है। अब अब बात आती है कि क्वेश्चंस की, सर प्रैक्टिकल प्रॉब्लम कैसे करें।
तो देखो, अगर आपको लगता है कि आपसे प्रैक्टिकल प्रॉब्लम बिल्कुल भी सोल्व नहीं हो रही, तो आप क्या करोगे, आप कमेंट सेक्शन में मेरे को बता देना, तो हम क्या करेंगे, अलग से एक दो सेपरेट वीडियो बनाएंगे जिसमें ओनली हम क्वेश्चंस कवर करेंगे, जिससे कि आपकी थोड़ी ग्रिप बन जाए और आप एग्जाम में और अच्छा स्कोर कर पाओ। ठीक है, बाकी हमने कॉन्सेप्ट क्लैरिटी और कुछ एग्जाम्पल मैंने साथ साथ दिए ही है, हर कॉन्सेप्ट के साथ मैंने एग्जाम्पल आपको साथ साथ कराए हैं। बट फिर भी अगर आपसे प्रैक्टिकल प्रॉब्लम सोल्व नहीं हो रहे तो आप कोई भी दिक्कत वाली बात नहीं है, आप क्या करना, कमेंट सेक्शन में आप लिख देना, या फिर आप हमारे साथ Telegram Group पे भी हमारे ज्वाइन हो जाओ, वहाँ पे आप बता देना हमको अगर आपको कोई भी दिक्कत आ रही है, तो हम क्या करेंगे, सेपरेट वीडियो बना लेंगे, एक दो वीडियो जिसमें हम ओनली प्रैक्टिकल प्रॉब्लम कवर करेंगे। बाकी हमारा PGBP का चैप्टर यहाँ पे पूरा फिनिश हो चुका है। ठीक है गाइज, तो अब हम मिलेंगे आपसे नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करना, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करना, और जो भी आपको डाउट हो आप कमेंट सेक्शन में तो हमसे पूछ ही लेना, उसमें तो कोई दिक्कत ही नहीं है। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो जाते जाते चैनल को जरूर सब्सक्राइब करो ताकि आपको आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन मिल जाए। तो फिर मिलेंगे आपसे जल्दी। Bye bye, take care.